फ्रेंड्स, मैं हूं PROFESSOR SIKANDER NEGI। आज हम डिस्कस करेंगे LIBERALISM यानी उदारवाद। इसमें हम जो मेनली डिस्कस करेंगे कि उदारवाद क्या है और उदारवाद का शाब्दिक अर्थ क्या है, उदारवाद की परिभाषा, उदारवाद की उत्पत्ति और विकास और उदारवाद के रूप, पारंपरिक और मॉडर्न उदारवाद के विशेषता, पारंपरिक और आधुनिक उदारवाद की आलोचना और पारंपरिक आधुनिक और उदारवाद के बीच में कौन-कौन से डिफरेंशिएशन है और वर्तमान समय में उदारवाद में गिरावट के क्या कारण है और वर्तमान में उदारवाद का रूप और आगे की राह, इसमें मेनली डिस्कस करेंगे। उदारवाद वो विचारधारा है जिसके अंतर्गत मनुष्य को विवेकशील प्राणी मानते हुए सामाजिक संस्थाओं के मनुष्य की सूझबूझ और सामूहिक प्रयास का परिणाम समझा जाता है। उदारवाद की उत्पत्ति को सतारहवीं शताब्दी के प्रारंभ से देखा जा सकता है। John Locke को उदारवाद का जनक माना जाता है और ब्रिटेन को उदारवाद का गर्व माना जाता है। उदारवाद व्यक्तिगत स्वतंत्रता के समर्थन का राजनीतिक दर्शन है। वर्तमान विश्व में यह अत्यंत प्रतिष्ठित धारणा है। पूरे इतिहास में अनेकों दार्शनिकों ने इसे बहुत महत्व एवं मान दिया है। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धिमान व्यक्ति सामाजिक संगठनों का निर्माण करते हैं। फर्स्ट है what is liberalism. उदारवाद स्थायी मूल्यों की अनिश्चित उपलब्धि है। यह यूरोपीय इतिहास और दर्शन दोनों ही महत्वपूर्ण विरासत है। ये वास्तव में पुनर्जागरण की देन है। उदारवाद वो विचारधारा है जिसके अंतर्गत मनुष्य को विवेकशील प्राणी मानते हुए सामाजिक संस्थाओं को मनुष्यों की सूझबूझ और सामूहिक प्रयास समझा जाता है। John Locke को उदारवाद का जनक माना जाता है। एडम स्मिथ और जेरेमी बेंथम भी उदारवादी विचारकों में गिने जाते हैं। उदारवाद राजनीतिक सिद्धांत की एक प्रबल विचारधारा है। वस्तुतः आधुनिक राजनीतिक विचारधाराओं में से उदारवाद की परंपरा सर्वाधिक प्राचीन है। उदारवादी दर्शन का उदय तथा विकास यूरोप में पुनर्जागरण तथा धर्म सुधार आंदोलन से जुड़ा है। सोलहवीं शताब्दी में फ्यूडल मोनार्की और पोपशाही जैसी मध्ययुगीन व्यवस्था के विरुद्ध एक जबरदस्त प्रतिक्रिया स्वरूप क्रांतिकारी दर्शन तथा विचारधारा के रूप में उदारवाद का आगमन हुआ। इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग 1815 में इंग्लैंड में हुआ था। नेक्स्ट है Literal Meaning Of Liberalism. उदारवाद अंग्रेजी के Liberalism शब्द का हिंदी रूपांतर है। इसकी व्युत्पत्ति लैटिन भाषा के लिबर शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है स्वतंत्र। उदारवाद एक ऐसी unicular intellectual dynamic and positionless supporter of capitalist system, anti poor, unjust, immoral, inhuman अवधारणा थी। ये एक ऐसी विचारधारा का नाम है जिसका स्वरूप एवं कार्यक्षेत्र विकास के प्रथम चरण से लेकर वर्तमान तक बदलता रहा है। कभी ये पूंजीपतियों के पक्ष में प्रत्यक्ष रूप से सामने आता है तो बाद में यह दबी जुबान में पूंजीपतियों के हित में भी बात करता है। बाद में मार्क्सवाद के डर से पूंजीपतियों को बचाने के लिए गरीबों के हित की बात करने लगा। उदारवाद लोक कल्याण की अवधारणा का प्रबल समर्थक बन गया। 1990 के दशक में जब सोवियत संघ की साम्यवादी व्यवस्था डिस्ट्रॉय होने के बाद वह पुनः अपने परंपरागत स्वरूप की तरफ बढ़ चला गया। पुनर्जागरण तथा धर्म सुधार आंदोलन ने इसे जन्म दिया। औद्योगिकरण ने इसे सुधार आंदोलन ने इसे जन्म दिया। औद्योगिकरण ने इसे आधार प्रदान किया। बढ़ते हुए पूंजीवाद ने इसे स्वतंत्रता के निकट ला खड़ा किया। व्यक्ति के प्रति इस विचारधारा के आस्था ने राज्य को लिमिट स्वरूप प्रदान दिया। सामान्यतः उदारवाद एक विचारधारा से अधिक ये सोचने का एक तरीका है, संसार को देखने की एक दृष्टि है तथा राजनीति को उदारवाद की ओर बनाए रखने का एक प्रयास है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं उदारवाद की परिभाषा। अकॉर्डिंग टू हैरी हीटर, स्वतंत्रता उदारवाद का सार है। स्वतंत्रता का विचार इतना महत्वपूर्ण है कि उदारवाद की परिभाषा सामाजिक रूप में स्वतंत्रता का संगठन करने के लिए इसके नियार्तता का अनुसरण करने के प्रभाव के रूप में की जा सकती है। नेक्स्ट है हेराल्ड लास्की के उदारवाद कुछ सिद्धांतों का समूह मात्र नहीं बल्कि दिमाग में रहने वाली एक आदत अर्थात चित्त प्रकृति है। नेक्स्ट है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका के अनुसार दर्शन या विचारधारा के रूप में उदारवाद की परिभाषा प्रशासन की रीति और नीति के रूप में समाज के संगठनकारी सिद्धांतों और व्यक्ति व समूह के लिए जीवन पद्धति में स्वतंत्रता के प्रति प्रतिबद्ध विचार के रूप में की जा सकती है।
लास्ट है अकॉर्डिंग टू सर्टोरी, उदारवाद व्यक्तिगत स्वतंत्रता, न्यायिक सुरक्षा तथा संवैधानिक राज्य का सिद्धांत तथा व्यवहार है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं the rise and development of liberalism, यानी उदारवाद का उदय एवं विकास। राजनीतिक चिंतन के क्षेत्र में उदारवाद का उदय अनेक प्रवृत्तियों का परिणाम है। इसे हमने मेनली चार फेजेस में डिवाइड किया है। फर्स्ट है industrial revolution and rise of bourgeois, second reaction against dictatorship, third renaissance and fourth religious reform movement. तो फर्स्ट हम डिस्कस करते हैं industrial revolution and rise of bourgeois, यानी औद्योगिक क्रांति एवं पूंजीपति वर्ग का उदय। मध्य युग में लोगों का आर्थिक और धार्मिक जीवन स्वतंत्र नहीं था, वे चर्च और सामंतों के नियंत्रण में होते थे। अठारहवीं शताब्दी के अंत में औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप बड़े कारखानों की स्थापना हुई। इसके परिणाम स्वरूप उत्पादन में वृद्धि हुई। इससे आर्थिक सत्ता सामंत वर्ग के हाथों से उच्च मध्यम वर्ग के हाथों में स्थानांतरित हो गई। नए उद्योगपतियों व श्रमिक वर्ग का उदय हुआ। इन उद्योगपतियों द्वारा अधिकतम लाभ कमाने के लिए राज्य के हस्तक्षेपवादी स्वरूप का समर्थन किया गया। दूसरी ओर इन पूंजीपतियों द्वारा श्रमिक वर्ग का शोषण करने के कारण राज्य के नियंत्रण व हस्तक्षेप का विचार अस्तित्व में आया। इस प्रकार आर्थिक स्वतंत्रता की भावना उदारवाद का आधार बन गई। नेक्स्ट है रिएक्शन अगेंस्ट डिक्टेटरशिप, यानी निरंकुशवाद के विरुद्ध प्रतिक्रिया। उदारवाद के जो सेकंड फेज के दौरान उदारवाद के उदय का प्रमुख कारण डिक्टेटरशिप रिजिम के विरुद्ध प्रतिक्रिया था। सोलहवीं व सतारहवीं शताब्दी में यूरोप में निरंकुश राजतंत्र विद्यमान था। कुछ शासकों ने अपने आप को ईश्वर का अवतार कहकर निरंकुशवाद की स्थापना की। ऐसी स्थिति में John Locke, S J S Mill, Herbert Spencer, T H Green ने व्यक्ति की स्वतंत्रता व अधिकारों की अवधारणा को प्रतिपादित किया, जिससे उदारवाद का उदय हुआ। नेक्स्ट जो फेज है रेनेसांस का, मध्य युग में मनुष्य के जीवन के सभी पक्षों पर धर्म और चर्च का नियंत्रण था। व्यक्ति परलौकिकता में विश्वास करता था। चिंतन का एकमात्र केंद्र ईश्वर होने के कारण प्रकृति की संभावना नहीं थी, लेकिन नव जागरण ने व्यक्ति के दृष्टिकोण को लौकिक बना दिया। मध्ययुगीन अंधविश्वासों का खंडन कर मनुष्य को पुनः विवेकशील बनाया। इस प्रकार नवजागरण व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देकर उदारवाद का जो मार्ग है प्रशस्त किया। And fourth phase religious reform movement, यानी धर्म सुधार आंदोलन।
धर्म सुधार आंदोलन से पूर्व यूरोप में चर्च का आधिपत्य यानी डोमिनेंस था। पोप को ईश्वर का प्रतिरूप यानी उसका रिप्रेजेंटेशन या रिप्रेजेंटेटिव समझा जाता था और धार्मिक मामलों में वो सर्वोच्च था। व्यक्ति उसका दास था। सोलहवीं शताब्दी में मार्टिन लूथर ने पोप की इस डिक्टेटरशिप के विरुद्ध विद्रोह किया। लूथर के इस विद्रोह का कोल्विन जैसे धर्म सुधारकों ने समर्थन किया। इनकी यह धारणा थी कि धर्म व्यक्ति के प्राइवेट जो उसके निजी विश्वास की वस्तु है तथा व्यक्ति व ईश्वर के मध्य संबंधों के लिए चर्च के पोप की मीडिएटर आवश्यक नहीं है। धर्म सुधार आंदोलन से इस भावना को बल मिला कि व्यक्ति को धार्मिक क्षेत्र में भी स्वतंत्रता होनी चाहिए। इस प्रकार इस धार्मिक आंदोलन ने व्यक्ति को चर्च की दासता से मुक्त कराने में अहम भूमिका का निर्माण किया। नेक्स्ट है नेचर ऑफ लिबरलिज्म यानी उदारवाद की प्रकृति। उदारवाद की प्रकृति उसके उदय व विकास के चरणों से जुड़ी हुई है। सोलह सौ अट्ठासी की ग्लोरियस रेवोल्यूशन अंग्रेजी क्रांति ने शासकों के देवी सिद्धांतों का तिरस्कार कर राज्य को एक मानवीय संस्था बताने का प्रयास किया था। उदारवाद व्यक्ति से जुड़ी हुई विचारधारा है। सतारह सौ नौसी की फ्रांसीसी क्रांति ने पश्चिमी समाज को स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व के विचार देकर मध्ययुगीन निरंकुश शासन को त्याग दिया। उदारवाद स्वतंत्रता से जुड़ी विचारधारा है। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम तथा बाद के अमेरिकी संविधान ने व्यक्ति के अधिकारों की आवाज़ उठाई थी। उदारवाद व्यक्ति के अधिकारों से जुड़ी हुई विचारधारा है। उदारवाद निरंकुशवाद के विरुद्ध संविधानवाद पर बल देता है। मोंटेस्क्यू ने शासन कार्यों को अलग अलग संस्थाओं को देकर सेपरेशन ऑफ पावर का सिद्धांत प्रतिस्थापित किया था। उदारवाद सीमित कार्यों को करने वाले सीमित शक्तियों वाले राज्य की बात करता है। John Locke की धारणा थी कि राजनीतिक कार्य सीमित होते हैं, अतः राजनीतिक शक्ति भी सीमित होनी चाहिए। एडम स्मिथ व बेंथम हस्तक्षेप राज्य के समर्थक थे। राज्य आवश्यक तो है, परंतु वो एक अनिवार्य बुराई है। पुनर्जागरण ने राज्य को ईश्वर कृत्य छोड़ मानवीकृत संस्था बना दिया था। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं फॉर्म्स ऑफ लिबरलिज्म यानी उदारवाद के रूप। फर्स्ट है ट्रेडिशनल और क्लासिकल लिबरलिज्म, सेकंड है मॉडर्न लिबरलिज्म। तो फर्स्ट हम डिस्कस करते हैं ट्रेडिशनल और क्लासिकल LIBERALISM. परंपरागत उदारवादी सिद्धांत धर्म को व्यक्ति का आंतरिक और निजी मामला मानता है। वो व्यक्ति स्वतंत्रता पर बल देता है, सीमित राज्य के अस्तित्व को स्वीकार कर उसका समर्थन करता है, सामाजिक प्रतिमान में एकता की बात करता है। कालांतर में उदारवाद एक क्रांतिकारी विचारधारा ना होकर एक वर्ग विशेष की विचारधारा बन जाती है। ये रूप निजी संपत्ति का समर्थन करता है। इसके कारण मानवीय जीवन में असमानता का आगमन शुरू हो जाता है। उदारवाद का पूंजीवाद का पर्याय माना जाता है। उदारवाद अब पूंजीवाद का पर्याय बन जाता है। इसी उदारवाद समर्थित पूंजीवादी व्यवस्था के विरोध में वैज्ञानिक मार्क्सवादी क्रांति की शुरुआत होती है। मानवीय जीवन में असमानता को मिटाकर समानता लाने के लिए संघर्ष की बात मार्क्स करता है, जिसके फलस्वरूप उदारवाद अपना स्वरूप बदल देता है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं परंपरागत या शास्त्रीय उदारवाद की विशेषता, यानी ट्रेडिशनल एंड क्लासिकल LIBERALISM की विशेषता। मनुष्य एक तार्किक प्राणी यानी लॉजिकल सोल है तथा अपने जीवन के संबंध में सर्वश्रेष्ठ निर्णय वो स्वयं ही ले सकता है। नेक्स्ट, व्यक्ति के व्यक्तिगत तथा सामाजिक हितों में कोई अंतर्विरोध यानी कंट्राडिक्शन नहीं है। व्यक्तिगत हित की साधना से ही व्यक्ति सामाजिक हित में सहायक होता है। नेक्स्ट, प्रत्येक व्यक्ति को कुछ मूल अधिकार प्राकृतिक रूप से ही प्राप्त है, जिनमें स्वतंत्रता का अधिकार, जीवन का अधिकार तथा व्यक्तिगत संपत्ति का अधिकार प्रमुख है। नेक्स्ट, सभी व्यक्तियों के आपसी संबंध एक दौड़ के समान है। प्रत्येक व्यक्ति अपनी क्षमता के साथ दौड़ में भाग लेता है। राज्य का काम सिर्फ ये देखना है कि कोई भी व्यक्ति दौड़ के नियमों का उल्लंघन ना करे। अंतिम रूप से किसकी हार होती है तथा किसकी जीत, यह तय करना राज्य का काम नहीं है। दौड़ में होने वाली हार के और जीत न्यायोचित है या ना कि अनैतिक। नेक्स्ट, राज्य प्राकृतिक या देवी संस्था यानी नेचुरल और डिवाइन इंस्टीट्यूशन नहीं है, बल्कि व्यक्ति द्वारा अपने हित में बनाया गया एक कृत्रिम यंत्र है। राज्य का निर्माण सिर्फ इसलिए किया गया है कि सभी व्यक्ति शांति के साथ रह सके। उसका कार्य सिर्फ ये देखना है कि कोई व्यक्ति कानून का उल्लंघन ना करे। राज्य की इस धारणा को नाइट गार्ड स्टेट यानी रात्रि रक्षक राज्य या प्रहरी राज्य कहा जाता है। अर्थव्यवस्था के संबंध में ये विचारधारा हस्तक्षेप के सिद्धांत का समर्थन है। इसके अनुसार अर्थव्यवस्था मांग और पूर्ति के नियम के अनुसार स्वतंत्र चलने वाली व्यवस्था है, जिससे राज्य की ओर से कोई भी हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए।
सब्जेक्टिव इंडिविजुअलिज्म यानी स्वतंत्र मूलक व्यक्तिवाद इस विचारधारा का प्रमुख सिद्धांत है, जिसके अनुसार प्रत्येक व्यक्ति अपनी व्यक्तित्व में निहित शारीरिक और बौद्धिक क्षमताओं का स्वामी है, क्योंकि वो इन क्षमताओं का स्वामी है, इसलिए इन क्षमताओं से अर्जित होने वाली सभी लाभों पर उसका नैतिक अधिकार है, जिसे उसे छीना नहीं जा सकता। एग्रीमेंट यानी अनुमति की स्वतंत्रता इनके आर्थिक विचार का एक महत्वपूर्ण अंग है। इसके अनुसार किसी भी व्यक्ति से जबरन कोई भी कार्य नहीं कराया जा सकता। प्रत्येक व्यक्ति कोई भी कार्य करने या ना करने की हेतु स्वतंत्र है। यदि रोजगार देने वाले तथा उसे स्वीकार करने वाले व्यक्तियों के मध्य सहमति बनती है तो उनकी सहमति की शर्तों के अनुबंध यानी एग्रीमेंट के रूप में होगी। संपत्ति का अधिकार इनकी आर्थिक मान्यताओं में प्रमुख है। लॉक का मानना है कि संपत्ति का अधिकार प्राकृतिक अधिकार है जिसे कोई राज्य या सरकार नहीं छीन सकती। जहाँ तक समाज का प्रश्न है, यह चिंतक आधुनिक दृष्टिकोण के समर्थक है। इनका स्पष्ट मानना है कि व्यक्ति को सभी प्रकार की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। ये तभी संभव होगा जब उसे धार्मिक संस्थाओं, सामाजिक रूढ़ियाँ इत्यादि से भी पर्याप्त स्वतंत्रता मिले। नेक्स्ट है criticism of negative liberalism. First है सामाजिक क्षेत्र में उदारवाद का अत्यधिक खुलापन नैतिकता के विरुद्ध है। नेक्स्ट है सीमित राज्य जन कल्याण विरोधी अवधारणा। नेक्स्ट उदारवाद का आर्थिक समाज बाजारू समाज है जो केवल बुर्जुआ वर्ग यानी कैपिटलिस्ट के हितों का ध्यान रखता है, सामान्य व्यक्ति के हित की अनदेखी करता है, क्योंकि it is based on completely open competition. And next सांस्कृतिक क्षेत्र में नकारात्मक उदारवाद व्यक्ति को उच्चखल है जो समाज के हित के विपरीत है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं modern liberalism. आधुनिक उदारवाद 19वीं शताब्दी उदारवादी विचारों ने परंपरागत उदारवाद में समय की मांगों के अनुसार संशोधन व परिवर्तन किया, जिसे हम आधुनिक सकारात्मक उदारवाद कहते हैं। आधुनिक उदारवाद मूल उदारवाद की समाप्ति नहीं है, अपितु यह समाजवादी युग के प्रसंग में मूल उदारवाद का नवीन संस्करण है। आधुनिक उदारवादियों में T H Green, Ritchie, Hobson, Keynes, ही बी मैकफरसन एवं लॉस्की प्रमुख है। आधुनिक उदारवाद के समर्थक राज्य को एक आवश्यक बुराई नहीं मानते हैं। वे राज्य को लोगों के हित के विकास एवं सुरक्षा के लिए एक सकारात्मक और कल्याणकारी संस्था मानते हैं। उदारवादी जनता के सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और राजनीतिक दायित्वों की पूर्ति हेतु राज्य द्वारा सकारात्मक भूमिका को उचित मानते हैं। उदारवादी संवैधानिक, प्रजातांत्रिक व संसदीय तरीके से समाज में सामाजिक और आर्थिक सुधार लाना चाहते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं modern liberalism की विशेषताएं। यह चिंतक भी व्यक्ति के स्वतंत्रता के समर्थक है, किंतु ये व्यक्ति को निरपेक्ष स्वतंत्रता यानी एब्सोल्यूट फ्रीडम नहीं देते हैं। जीएस मिल ने स्पष्ट किया है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता उसके ऑटो वर्क यानी स्व विषयक कार्यों तक ही सीमित है। उसके जो कार्य अन्य व्यक्तियों को प्रभावित करते हैं उनमें वो पूर्णतः स्वतंत्र नहीं है। नेक्स्ट, स्वतंत्रता और समानता सिर्फ औपचारिक रूप से दिए जाने वाले सिद्धांत नहीं है। इनका वास्तविक महत्व तभी है जब इनके लिए अनुकूल परिस्थितियां भी विद्यमान हो। समाज के डिप्राइव्ड यानी वंचित कैटेगरी रूप से समानता और स्वतंत्रता को उपलब्ध कर सके। इसके लिए आवश्यक है कि उनके लिए प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन यानी संरक्षणात्मक भेदभाव की नीति अपनाई जाए। इस नीति को सकारात्मक कार्रवाई भी कहा जाता है और इसी से सामाजिक न्याय की स्थिति उत्पन्न होती है। ऑटोक्रेटिक इंडिविजुअलिज्म यानी स्वतंत्र मूलक व्यक्तिवाद का सिद्धांत इन्हें पूर्णतः स्वीकार नहीं है। इसका मानना है कि व्यक्ति अपनी सभी क्षमताओं को स्वयं अर्जित नहीं करता, इसलिए वो अपनी क्षमताओं से उत्पन्न होने वाली संपूर्ण लाभ को अकेले स्वामी नहीं हो सकता। अर्थव्यवस्था के संबंध में इन्होंने हस्तक्षेप सिद्धांत यानी लेज़ेफेयर थ्योरी का विरोध किया है और न्यूनतम हस्तक्षेप यानी मिनिमम इंटरफेरेंस का सिद्धांत दिया है। बाजार अर्थव्यवस्था यानी मार्केट इकोनॉमी को नियमित करने हेतु स्वतंत्र है, किंतु वो उसे नियंत्रित नहीं करेगा। राज्य इतना हस्तक्षेप आवश्यक करेगा कि बाजार के नियम वंचित वर्ग की मानवीय गरिमा का उल्लंघन ना कर सके। नेक्स्ट, संपत्ति के अधिकार को इन्होंने भी महत्व दिया है, किंतु उतना नहीं जितना traditional liberalism ने दिया है। जीएस मिल ने कहा है कि संपत्ति का अधिकार सीमित होना चाहिए, विशेष रूप से भू संपत्ति के स्वामित्व पर सीमा आरोपित किए जाना चाहिए। मिल और लॉस्की दोनों ने संपत्ति के हस्तांतरण यानी ट्रांसफर पर भी भारी कर लगाने की वकालत की है। नेक्स्ट, जहां तक राज्य का प्रश्न है, इन विचारकों ने रात्रि रक्षक राज्य के स्थान पर वेलफेयर स्टेट की धारणा की प्रस्तुत की है। इससे राज्य की शक्तियां बढ़ गई है। इनके अनुसार राज्य का कार्य सिर्फ कानूनी व्यवस्था बनाए रखना नहीं है, बल्कि विभिन्न वर्गों के मध्य अंतराल कम करना है, उनमें उनके बीच में जो खाइयाँ हैं उसको कम करना है। वंचित वर्गों को बुनियादी ज़रूरतें मुहैया कराना इत्यादि भी है। यहाँ राज्य की सकारात्मक भूमिका है। नेक्स्ट है क्रिटिसिज्म।
उदारवाद का यह स्वरूप भी बुर्जुआ वर्ग यानी कैपिटलिस्ट वर्ग का ही दर्शन है। यह मूलतः पूंजीवादी तथा स्थितिवादिता पर बल देता है। यह स्वरूप गरीबों के क्रांतिकारी आवाज को दबाने का सहारा है। यह राज्य को शक्तिशाली बनाता है ताकि गरीबों को राजनीतिक लेजिटिमेसी के नाम पर दबा सके। ये पूंजीवादी वर्ग से संबंधित धारणा है। इसका सामाजिक न्याय मात्र ढकसोला है। यह स्वतंत्रता के लिए आवश्यक सामाजिक परिस्थितियों का बनाया जाना राज्य पर छोड़ता है, वो पूंजी व्यवस्था को समाप्त नहीं करता। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं traditional liberalism और modern liberalism के बीच में डिफरेंसेस। फर्स्ट डिस्कस करते हैं जो डिफरेंसेस है प्रमुख समर्थकों की दृष्टि से अंतर। परंपरागत उदारवाद का समर्थन John Locke, Adam Smith, Ricardo, Bentham आदि ने किया है और मॉडर्न जो liberalism का समर्थन T H Green, Ritchie, Hobson, Keynes, Laski आदि ने किया है। सेकंड, डेवलपमेंट के बेस पे परंपरागत उदारवाद का विकास सोलहवीं और अठारहवीं शताब्दी के बीच में हुआ, जबकि आधुनिक उदारवाद का विकास उन्नीसवीं शताब्दी से वर्तमान तक माना जाता है। थर्ड, ओरिजिन के आधार पर परंपरागत उदारवाद के विकास के पीछे निरंकुश राजतंत्र, समानतावाद व पोपवाद के विरुद्ध प्रतिक्रिया के कारण रहे हैं, जबकि आधुनिक उदारवाद का उदय पूंजीवादी व्यवस्था तथा मार्क्सवाद के विरुद्ध रिएक्शन के रूप में हुआ है। राज्य के स्वरूप के आधार पर अंतर। परंपरागत उदारवादी हस्तक्षेपवादी यानी लेजेफेयर राज्य में आस्था रखते हैं, जबकि आधुनिक उदारवादी वेलफेयर स्टेट में विश्वास रखते हैं। फ्रीडम के आधार पर परंपरागत उदारवादी व्यक्ति की असीमित स्वतंत्रता का समर्थन करते हैं, जबकि modern liberalism व्यक्ति की स्वतंत्रता पर सामाजिक और राज्य हित में प्रतिबंध आवश्यक मानते हैं। नेक्स्ट है राइट के आधार पर परंपरागत उदारवादी व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों को नैसर्गिक मानते हैं, जबकि आधुनिक उदारवाद व्यक्ति के अधिकारों को राज्य द्वारा प्रदान व संरक्षित मानते हैं। नेक्स्ट है सामाजिक और आर्थिक दृष्टि से अंतर। परंपरागत उदारवादी सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में राज्य की न्यूनतम भूमिका को स्वीकार करते हैं। आधुनिक उदारवादी सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र के विकास के लिए राज्य की भूमिका व्यापक रूप से स्वीकार करते हैं। इस प्रकार परंपरागत उदारवाद और आधुनिक उदारवाद में अंतर पाया जाता है, लेकिन दोनों ही प्रकार समर्थक व्यक्ति को साध्य और राज्य को साधन मानते हैं। दोनों ही उदारवादी एक दूसरे के पूरक है।
नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं Present form of liberalism यानी उदारवाद का वर्तमान स्वरूप। रूस के अतिरिक्त भारत, चीन, तुर्की, ब्राज़ील, फिलीपींस और यहाँ तक कि यूरोप में भी अब अत्यधिक केंद्रीकृत राजनीतिक प्रणालियाँ प्रचलित हो रही है, जो उदारवाद की सामान्य विशेषताओं का विरोध कर रही है। वर्तमान में इस प्रकार की प्रणालियों के समर्थक मानते हैं कि राजनीतिक स्थिरता और राजनीतिक प्रगति के लिए उदारवादी लोकतंत्र की तुलना में ये प्रणालियाँ बेहतर तरीके से काम कर रही है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद उदारवाद पश्चिम में प्रमुख सामाजिक राजनीतिक विचारधारा रहा है, लेकिन हाल ही में पश्चिम में भी उदारवाद की स्थिति में गिरावट देखी जा रही है। ब्रिटेन में ब्रेग्जिट का जनता द्वारा समर्थन, अमेरिका में राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की संरक्षणवादी नीतियों का समर्थन, हंगरी के राष्ट्रपति विक्टर अर्बन और पूर्व Italian deputy PM Matteo Salvini की लोकप्रियता यह प्रदर्शित करती है कि पश्चिम के समाज में भी प्रचलित मूल उदारवाद के स्वरूप में भी परिवर्तन आ रहा है। अमेरिका की प्रवासी नीतियों के माध्यम से प्रवासियों को अमेरिका में प्रवेश से रोका जा रहा है। साथ ही जर्मनी द्वारा शरणार्थियों को स्वीकार करने की नीतियों से गलत परिणाम निकलने की संभावना व्यक्त की जा रही है। पोलैंड और हंगरी हिंसा एवं युद्ध से भागे शरणार्थियों के प्रवेश के पक्ष में नहीं है तथा लगभग सभी यूरोपीय संघ के सदस्यों का मानना है कि यूरोपीय संघ में शरणार्थियों के प्रवेश से यूरोप के पूर्ण एकीकरण की योजना बुरी तरह से प्रभावित होगी। समलैंगिक विवाह को केवल कुछ देशों द्वारा ही मान्यता दी जा रही है। दूसरी ओर समलैंगिकता हेतु कई देशों में मौत की सज़ा का प्रावधान है। एलजीबीटीक्यू यानी लेस्बियन, गे, बिसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर के अधिकारों में बहुत धीमी प्रगति देखी जा रही है, जबकि अब यह सिद्ध हो चुका है कि इस प्रकार के लोगों की शारीरिक संरचना प्रकृति द्वारा निर्धारित होती है। कई देशों द्वारा पर्यावरण हित के विरुद्ध नीतियां बनाई जा रही है। इसमें स्वयं के संकीर्ण यानी पेरोकियल इंटरेस्ट को वैश्विक जलवायु परिवर्तन से ज़्यादा प्राथमिकता दी जा रही है। हाल ही में ब्राज़ील के वनों में लगी आग हेतु सरकार की पॉलिसी को जिम्मेदार बताया जा रहा है। पर्यावरण संबंधी अभिसमयों की प्रकृति गैर बाध्यकारी होने के कारण कई देश इस प्रकार के अभिसमयों से अलग होते जा रहे हैं। पेरिस जलवायु समझौते से अमेरिका का अलग होना संरक्षणवादी नीतियों को प्रदर्शित करता है। Next, reason for the fall in liberalism, At the present time यानी वर्तमान समय में उदारवाद में गिरावट के कारण। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में साम्यवाद के पतन के समय उदारवाद का प्रभाव अपने चरम पहुंच गया था। इस समय तक उदारवादियों की सफलता निर्विवाद रही थी और भविष्य में उदारवाद का कोई ठोस विकल्प नहीं दिखाई दे रहा था। वर्ष 2008-9 के वित्तीय संकट ने उदारवादी आर्थिक व्यवस्था को चुनौती दी। उस समय अर्थशास्त्रियों और राजनेताओं के पास इस संकट का कोई भी समाधान नहीं था। उस समय की आर्थिक विकास दर मात्र वन परसेंट से टू परसेंट तक रह गई थी। इस आर्थिक संकट से उबरने में विश्व को काफ़ी समय लग गया। उदारवादी व्यवस्था दो स्तंभों पर टिकी हुई है। एक स्तंभ व्यक्ति की स्वतंत्रता यानी उदारवादी सिद्धांत को अपना सर्वोच्च मूल्य मानते हैं और दूसरा स्तंभ आर्थिक विकास तथा सामाजिक प्रगति हेतु प्रतिबद्धता है। उदारवाद में इन दोनों स्तंभों को एक दूसरे से संबंधित माना जाता है। वर्तमान विश्व की सबसे बड़ी समस्या यह है कि इस व्यवस्था के मूल सिद्धांत वेद नहीं रह गए हैं। वैश्विक आर्थिक विकास की प्रगति प्रगतिशील तो है, लेकिन समाज में समावेशी विकास का अभाव दिख रहा है। उदाहरण स्वरूप प्रति व्यक्ति आय तो बढ़ रही है, लेकिन गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों की प्रभावशीलता पर्याप्त नहीं है। इस प्रकार की स्थितियों के मद्देनज़र विश्व द्विपक्षीय और गुटबाजी में फंसता जा रहा है। यूरोपीय संघ, अफ्रीका समूह, आसियान जैसे समूह कहीं ना कहीं उदारवाद के मूल को क्षति पहुंचा रहे हैं। शीत युद्ध के दौरान सोवियत संघ की शक्ति को संतुलित करने के लिए बनाए गए नाटो जैसे संगठन की वर्तमान प्रासंगिकता समझ से परे है। शायद इस प्रकार के संगठन केवल क्षेत्रीयता को बढ़ावा दे रहे हैं, क्योंकि इस प्रकार के संगठनों का कोई निश्चित उद्देश्य तक नहीं निर्धारित किया गया है। आज उदारवाद अनिश्चित भविष्य का सामना कर रहा है, क्योंकि पुनर्जीवित राष्ट्रवाद इसके सम्मुख एक स्थायी खतरा उत्पन्न कर रहा है। इसी राष्ट्रवाद के स्वरूप में विभिन्न देशों में कट्टरपंथ का उदय हो रहा है। इस प्रकार के विचारों से घिरी सरकार अपने देश को साधारणीय और वैश्विक हित को नज़रअंदाज करते हुए प्राथमिक देने वाली नीतियों का निर्माण कर रही है। उदारीकरण के बाद बहुराष्ट्रीय कंपनियों यानी मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन द्वारा कंप्यूटर, रोबोट और सूचना प्रौद्योगिकी का प्रयोग स्थानीय रोजगार को प्रभावित कर रहा है। इस कारण से स्थानीय उद्योगों और संस्थाओं द्वारा उदारीकरण का विरोध किया जा रहा है। एंड now Road Ahead कहने का तात्पर्य आगे की क्या राह है। कई उदार अर्थशास्त्रियों और पर्यावरणविदों के अनुसार पृथ्वी के संसाधनों की सीमित क्षमता है और ये लगातार बढ़ती हुई मानव आबादी तथा उनकी बढ़ती हुई ज़रूरतों को समयोचित नहीं कर सकती है। प्रकृति हमारी सभ्यता के वर्तमान विकास को बनाए नहीं रख सकती है और इसलिए सरकार की नीतियों में परिवर्तन आवश्यक है।
अतः भौतिक चीज़ों का पीछा करने के बजाय एक खुशहाल और संतुष्ट जीने का लक्ष्य निर्धारित किया जाना चाहिए। समावेशी नीतियों के निर्माण के साथ ही इनके क्रियान्वयन हेतु मानक स्थापित किए जाए। साथ ही उदारवाद के मुख्य सिद्धांत सामाजिक कल्याण का गंभीरता से पालन किया जाए। उदारवाद के अभिजनीकरण को सीमित किया जाए, क्योंकि इस प्रकार की स्थिति में सैद्धांतिक रूप से उदारवाद प्रगतिशील प्रतीत हो रहा है, लेकिन व्यवहारिक रूप से वो काफ़ी पिछड़ा हुआ है। उदारीकरण को बढ़ावा जाना चाहिए, जिससे सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से पिछड़े क्षेत्रों का समावेशी विकास किया जा सके।
This is right now end of the this video for the listening and thanks always, God bless all. Dear friends, अगर आप लोगों को मेरा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें।